Hi guys, how are you all, कैसे हो सब दोस्तों। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं banni grassland के बारे में कि banni grassland क्या है और ये अभी न्यूज़ में क्यों रहा। क्योंकि दोस्तों जो भी चीज़ें न्यूज़ में रहती हैं ऑब्वियसली उससे जो हमारे क्वेश्चंस हैं एग्जाम में उसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसके जितने भी स्पेसिफिकेशन हैं और जितने भी चीज़ें हैं उन सभी पहलुओं के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको लगते हैं वो आप ज़रूर नोट करिएगा। सो गाइस, आप जानते हैं कि जो banni grassland है इसे banni grassland reserve रिजर्व के नाम से भी जाना जाता था। banni grassland रिजर्व इसके नाम से भी इसको जाना जाता था। और ये कहाँ पर स्थित है? ये गुजरात, गुजरात में स्थित है। और अभी न्यूज़ में क्यों रहा? क्योंकि जो गुजरात की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने क्या करा है, दस हज़ार का जो हेक्टेयर का banni grassland है उसको रिस्टोर करने की बातचीत चल रही थी। इस वजह से ये भी हाल ही में चर्चा का विषय रहा। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो banni grassland है वो कहाँ पर है और इसमें जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में कितनी कितनी हेक्टेयर की जो ज़मीन है उसको रिस्टोर करने की बातचीत चल रही है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होगे, ये जो मैंने यहाँ पर इमेज लगाई हुई है, ये, ये जो ये वाला पार्ट है ये banni grassland है और ये आपका Rann of kachh है और ये जो छोटा कच्छ है और उसके बाद ये भुज वाला जो एरिया है, भुज डिस्ट्रिक्ट आपने सुना होगा, ये है। तो banni grassland कहाँ पर है ये आपको पता चल गया होगा कि ये गुजरात में है और इसमें ये कई सारे स्पीसीज़ यहाँ पर पाए जाते हैं, इसके लिए ये जाना जाता है, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। जो banni grassland है, banni grassland ये Rann of kachh जो ग्रेट वाला है, ग्रेट Rann of kachh यहाँ पर गुजरात में स्थित है। और उसके जो राइट हैंड साइड में आपने देखा होगा जो लिटिल Rann of kachh है वो है, और उसके जो नीचे वाला एरिया है वो आपका कहलाता है, वो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया, ये भुज कहलाता है, भुज डिस्ट्रिक्ट कहलाता है, ठीक है। और ये जो प्रोटेक्ट में आया था, डिक्लेयर किया गया था फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा उन्नीस सौ पचपन में, ये अंडर इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 में जो आया था उसके बाद ये डिक्लेयर कर दिया गया था ग्रासलैंड। और इसके बारे में कुछ पॉइंट हैं जो कि हम लोग डिस्कस कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर स्पीसीज की मैं अभी बात कर रहा था, जो हमारा नीलगिरी है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, Nilgiri, chinkara, black buck, black buck भी यहाँ पर पाया जाता है। उसके बाद जो हमारा ग्रेट जो गोल्डन जैकाल है वो भी पाया जाता है, ब्लैक बक। और एक हमारा होता है गोल्डन जैकाल, जैकाल भी पाया जाता है। अगर हम इंडियन हेयर की बात करें, इंडियन हेयर भी यहाँ पर पाया जाता है। उसके बाद जो एक इम्पॉर्टेंट है जिसे बोलते हैं हम लोग इंडियन वुल्फ, ये भी यहाँ पर पाया जाता है। और उसके बाद एक हमारा जो है जिसे बोलते हैं हम लोग कैराकाल। तो उसमें से जो इंपॉर्टेंट है, एक तो हमारा नीलगिरी है, चिंकारा है, ब्लैक बक है, गोल्डन जैकाल है, ये आपके इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं, तो आगे भी आने के चांसेस बढ़ जाते हैं कि ये जो स्पीसीज़ हैं ये कहाँ पर पाए जाते हैं। ये आपके पाए जाते हैं banni grassland रिजर्व में, और ये मैमल्स हैं, तो यहाँ पर मैमल्स काफ़ी तादाद में देखे जाते हैं, इस वजह से ये ज़्यादा पॉपुलर रहता है। अब बात आती है कि ये क्यों ऐसा अभी न्यूज़ में हाल ही में रहा, मैं आपको बताऊंगा। इसके कुछ फीचर्स हैं, जैसे कि जो इकोसिस्टम है, वेटलैंड है, ग्रासलैंड और mixed side by side in Banni. क्या है कि बन्नी में साइड बाय साइड ये सारी चीज़ें मिक्स है, वेटलैंड का भी पार्ट है। वेटलैंड के लिए मैं अलग से आपको वीडियो बनाऊंगा वेटलैंड क्या होते हैं, और ये हमारे इकोसिस्टम को कहीं ना कहीं मेंटेन करके चलते हैं, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जो बन्नी है वो सॉइल इकोलॉजी के पर्पज़ से काफ़ी सेंसिटिव जोन माना जाता है। आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो मैंने इमेज लगाई है ये एक सॉइल है, ठीक है। यहाँ पर जो सॉइल के पर्पज़ से, सॉइल जो इकोलॉजी होती है उसके पर्पज़ से बन्नी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव जोन में रखा गया है इसको, और इसलिए इसको जो गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने इसको डिक्लेयर किया था ग्रासलैंड के पर्पज़ से। उसके बाद इसके कुछ स्पेसिफिकेशन है। यहाँ पर एक ट्राइबल यहाँ पर रिजाइड करती है, निवास करती है, जिसे मालधारी बोला जाता है, और मालधारी ट्राइब का यहाँ पर काफ़ी समय से इनका प्रोटेस्ट वगैरह चलता रहता है। कम्युनिटी जो यहाँ पर मालधारी कम्युनिटी है उनकी इनहेबिटेटिंग को लेकर, ठीक है, कई सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। और ये ऐसा क्लासीफाइड किया गया है वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट जो है कि जो लास्ट यहाँ पर हैबिटेट थी वो कौन सी थी भारत की, वो चीता थी। तो ये भी आपको इंपॉर्टेंट रखना है कि wild life institute of India उसके द्वारा जो लास्ट बची हुई जो हमारी हैबिटेट है वो कौन है भारत में, चीता है, चीता हैबिटेट है। जो वहाँ के जो लोग होते हैं, आदिवासी जिन्हें बोल सकते हैं या आप बोल सकते हैं कम्युनिटी बोल सकते हैं, जो कि इस टाइप के एरिया में निवास करती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाते हैं। एक तो हमारा मालधारी, मालधारी के क्वेश्चंस, मालधारी के बारे में बहुत ज़्यादा डीप में पूछा जाता है, जैसे कि हमारी एसे राइटिंग वगैरह होती है तो उन सब में ये सारी चीज़ें ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करी जाती हैं। उसके बाद आता है कि कौन कौन से थ्रेट यहाँ पर सामने आ सकते हैं। थ्रेट की अगर हम बात करें, क्योंकि यहाँ पर बहुत तेज़ी से ग्रेजिंग चल रहा है, अनकंट्रोल्ड है, जो कि बहुत बड़ी मात्रा में हैवी ग्रेजिंग चल रही है, ठीक है। ग्रेजिंग आप जान रहे होगे कि इनके जो जानवर वगैरह हैं वहाँ पर जो ग्रासलैंड है बहुत तेज़ी से ग्रेजिंग वगैरह चल रही है। और wild spread ingress of Prosopis juliflora, यहाँ पर एक जो स्पीसीज़ आप बोल सकते हो या एक प्रजाति बोल सकते हो पौधों की, एक हार्मफुल एग्जॉटिक ट्री स्पीसीज़ है जो कि बहुत तेज़ी से फैल रही है। तो ये थोड़ा सा एक थ्रेट हो सकते हैं जो कि सामने आए हैं, इस वजह से थोड़ा सा ये न्यूज़ में ज़्यादा रहा है। और एक वहाँ पर एक डैम कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है जो कि बन्नी की तरफ उसका जो फ्लो होगा, उसमें जो रिवर का जो फ्लो होगा वो किधर की तरफ होगा, बन्नी की तरफ होगा। तो इस वजह से ये सारे थ्रेट सामने आ सकते हैं। अब जब ये सारे थ्रेट जब सामने आते हैं तो क्या होता है, आप देखते हैं कि कोई भी पर्टिकुलर जब जगह होती है और वहाँ पर जब किसी कोई वहाँ पर मान लीजिए कोई प्रजाति वहाँ पर निवास कर रही होती है और वहाँ पर ये डैम्स वगैरह बन रहे होते हैं या कोई भी चीज़ ऐसी चल रही होती है तो उनके लिए खतरा कहीं ना कहीं खतरा पैदा होता है। तो इस वजह से वो लोग प्रोटेस्ट वगैरह भी करते हैं। आपने देखा होगा न्यूज़ में काफ़ी सारी चीज़ें चलती रहती हैं। तो इस वजह से थोड़ा सा न्यूज़ में ज़्यादा चर्चा का विषय रहा। लेकिन जो भी मैंने आपको बताया, जो भी चीज़ें चर्चा में रहती हैं तो वो ऑब्वियसली वही हमारे करंट अफेयर का पार्ट बन जाता है। तो सबसे पहले आपसे पूछा जा सकता है कि किस जो हार्मफुल हमारी एग्जोटिक ट्री है, स्पीसीज़ है जिसे बोल सकते हैं, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एक थ्रेट क्रिएट हो सकता है, तो आप उसका नाम ज़रूर याद रखें। ये जो यहाँ पर नाम इसका आपको दिख रहा होगा, प्रोसोपिस जूलीफोरा, ठीक है। और ये जो मैंने आपको यहाँ पर इमेज लगाई है ये हमारा वही है, प्रोसोपिस जूलीफोरा है। इसकी वजह से बहुत तेज़ी से ये बढ़ रही है, इसके वजह से थ्रेट हो सकते हैं। बाकी कुछ पॉइंट हैं जैसे कि यहाँ पर कौन सी ट्राइबल कम्युनिटी यहाँ पर निवास करती है, इनहेबिटेट करती है, तो आप मालधारी, आप इसको याद रखें। और वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट इंडिया जो है उसके द्वारा जो लास्ट बची हुई हमारी भारत में जो हैबिटेट है वो कौन सी, चीता, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आप लिख सकते हो और इनके बारे में अगर आप डिटेल में जाना चाहते हो तो आप डिटेल में भी सर्च कर सकते हो। फीचर्स की मैंने बात बता दी कि जो दो हमारे इकोसिस्टम के पार्ट होते हैं, वेटलैंड और ग्रासलैंड, ये दोनों बन्नी में side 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 by side mix हैं और दोनों ही चीज़ें यहाँ पर बन्नी में देखी जाती हैं। तो ये इसके फीचर्स हैं। और बन्नी जो है सॉइल इकोलॉजी के पर्पज़ से बहुत ज़्यादा सेंसिटिव जोन है, ठीक है। तो ये हमारे दो हमारे फीचर्स हो गए। बाकी मैंने आपको ये बता दिया कि कहाँ पर ये लोकेटेड है, ये हमारे बन्नी में है। और यहाँ पर कौन कौन सी स्पीसीज पाई जाती हैं, नीलगिरी चिंकारा, ब्लैक बक और गोल्डन जैकाल और इंडियन, ये जो है हमारा इंडियन वुल्फ और कैराकल, ये सारी हमारी जो स्पीसीज़ हैं पाई जाती हैं। और ये पूछा भी जाता है कि ये जो हमारा रिजर्व, रिजर्व है, banni reserved है, यहाँ पर कौन सी जनजाति, कौन सी स्पीसीज़ पाई जाती है। ये आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि गुजरात में कौन सा ऐसा रिजर्व है जिसमें नीलगिरी पाया जाता है, तो आप सिंपली आप टिक कर सकते हो कि banni grassland. और ये मैंने आपको बता ही दिया कि अभी ये न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने रिस्टोरेशन को लेके एक न्यूज़ या एक जारी किया है। अभी न्यूज़ में इसीलिए था कि दस हज़ार हेक्टेयर का जो वो है ग्रास लैंड है, उसको उन्होंने रिस्टोर करने की बातचीत चल रही है, इसलिए थोड़ा सा न्यूज़ में रहा है। Okay, thank you guys.